सफलता का कोई राज नहीं है, लेकिन सफलता मिलती एक दिन जरूर है, सफलता रोज नहीं मिलती है, सफलता मिलती एक ही दिन है, लेकिन अगर आप उसको चाहोगे कि मुझे आज ही वो मिल जाए, वो दिन आज ही हो, तो सफलता मिलना नामुम्किन है। आप लोगों को लगता होगा कि मैं जो भी काम करता हूँ उसमें सफल क्यों नहीं हो पाता मैं पढ़ाई करता हूँ मैं पढ़ नहीं पाता मैं परिक्षा में पास नहीं हो पाता मैं जो भी पढ़ता हूँ वो मुझे समझ नहीं आता ये सब होने के लिए जो चीजे चाहिए वही चीज सफलता है और आप लोगों को चाहिए कि वो सफलता एक दिन के अंदर मिल जाए तो मेरे दोस्त कोई भी चीज एक दिन में नहीं बदलती हमारी दुनिया भी एक दिन में नहीं बनी है हम भी एक दिन में नहीं बने हैं हमारी सोच भी एक दिन में नहीं बनी है लेकिन अगर आप लगातार महनत करेंगे तो वो दिन जरूर आएगा जिस दिन आप बदल जाओगे जिस दिन आपके हाथ में नौकरी होगी जिस दिन आपके हाथ में बहुत सारा पैसा होगा जिस दिन आपके हाथ में वो शक्ती होगी वो पावर होगी जिस पावर से आप अपने परिवार अपने आस पडोस अपने सामने हर वो चीज जो बिगडी हुई है जिसको आप बनाना चाते हो आज किसी भूके को खाना खिलाने चाते हो आप किसी को पैसा देना चाते हो आप किसी का कुछ भला करना चाते हो आप वो सब कर सकते हो लेकिन इसके लिए तुम्हें पढ़ना होगा इस पढ़ाई के सीवा कोई भी दूसरा काम इस दुनिया में नहीं है कि तुम कुछ कर पाओ, तुम्हें पढ़ना होगा तुम्हारे पास एक साधन है ये समय बीच जाएगा, इसके बाद ये साधन भी नहीं रहेगा फिर उस समय तुम्हें याद आएगा, कि मुझे पढ़ना था वो समय आज है, तुम्हें पढ़ना होगा तुम अपनी किताबों को खोलो तुम सोचो तुम्हें बनना क्या है तुम्हें किसके लिए पढ़ना है क्यों पढ़ना है ये सारी चीजें सोचोगे तो तुम्हें लगेगा कि मुझे पढ़ना है तुम आज जो चीज देख रहे हो आज जो चीज समझ रहो आज जिस दिशा में भटक रहो वो चीजे तुम्हारे काम नहीं आएंगी तुम्हारे काम केवल तुम्हारा ग्यान आएगा तुम्हारी नौकरी आएगी तुम्हारी पढ़ाई आएगी तुम्हें पढ़ना होगा तुम्हें पढ़ना होगा, तुम्हें पढ़ना होगा तुम हमेशा सुबह उठते ही ये सोचो कि मुझे पढ़ना है बिना पढ़े मुझे नौकरी नहीं मिलेगी दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं है कि आप बिना पढ़े उस चीज को पालो बड़ी से बड़ी सफलता बिना पढ़े नहीं मिलती तुम्हें नौकरी चाहिए, तुम्हें सरकारी नौकरी चाहिए उसके लिए भी तुम्हें बहुत मेहनत करनी है वो एक दिन जरूर आएगा जिस दिन तुम्हें नौकरी मिलेगी तुम आज उठो, सोचो, बैठो, जो भी काम कर रहे हो उसको बंद करो आज से, अभी से एक नई शुरुआत करो, एक नया सिलेबस लिखो, एक नया अध्याय शुरू करो और सोचो कि मुझे बनना क्या है, तुम्हें सारे रास्ते देखेंगे कि तुम्हें बनना क्या है इस ओडियो बुक को सुनने के बाद, तुम अपने अंदर की आत्मा से बात करना, पूछना कि तुझे बनना क्या है तुम्हें वो रास्ता जरूर दिखाएगी कि तुम्हें पढ़ना क्या है आशा करता हूँ इस बात को सुनकर तुम पढ़ने के लिए प्रेरित होगे जैहिन बंदे मात्रों